हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने INSTAGRAM पर Reels video upload कैसे कर सकते हैं। I mean INSTAGRAM पर Reels video post करने का सही तरीका क्या है। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको दो चीजें बताने वाला हूं जिसे आप अपने INSTAGRAM अकाउंट में एक बार चेक कर लें। अगर वो सही नहीं रहेगा तो इससे आपकी रील वायरल नहीं होगी और आपका अकाउंट भी ग्रो नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आपको जाना है अपने सेटिंग में INSTAGRAM के, उसके बाद वहां पर जाना है अकाउंट में। अकाउंट में जाने के बाद नीचे दिया रहेगा क्लोवर डाटा। क्लोवर डाटा पर आप जैसे क्लिक करोगे वहां पर नीचे एक ऑप्शन देगा अपलोड ए हाईएस्ट क्वालिटी, इसको आपको इनेबल कर देना है। इससे आपकी रील की क्वालिटी हाई हो जाएगी जब आप अपलोड करोगे। एंड दूसरा पॉइंट ये है कि आपको अपना अकाउंट स्टेटस चेक कर लेना है सेटिंग में जाके। अगर अकाउंट स्टेटस जो है दोनों ग्रीन कलर का दिख रहा है इस तरीके से, तब सही है, इससे आपका अकाउंट ग्रो होगा और आपकी रील जो है वो INSTAGRAM आगे रिकमेंड करेगा। अगर ये दोनों में से एक भी क्रॉस लगा रहेगा तो इससे आपका अकाउंट ग्रो नहीं होने वाला है। तो सबसे पहले आपको ये ठीक करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका अकाउंट ग्रो होगा। इसके अलावा आप नया अकाउंट बना सकते हैं और उस पर रील ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और आपको बताते हैं कि आप रील कैसे अपलोड कर सकते हैं सही तरीके से।
ओके, तो अभी हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको अपने INSTAGRAM एप्लीकेशन जो है वो अपडेट कर लेना है एक बार। अपडेट करने के बाद यहाँ से आपको किसी भी सॉन्ग पर रील अपलोड करना है। तो सबसे पहले आपको ये चेक करना पड़ेगा कि ट्रेंडिंग म्यूजिक कौन सा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं किनारे में एक म्यूजिक का इस तरीके का चल रहा है और कभी-कभी एरो दिख रहा है। तो एरो का मतलब ये होता है कि इस म्यूजिक को INSTAGRAM ऊपर कर रहा है, ये ट्रेंडिंग म्यूजिक है। अगर आप इस पर जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर ऊपर दिया रहता है ट्रेंडिंग म्यूजिक, तो आप यूज आइडियो पे क्लिक करके इस सॉन्ग पर वीडियो अपलोड कर सकते हैं। यूज आइडियो पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर कई सारे इफेक्ट मिलते हैं जो कि आप डायरेक्टली कैमरे से रिकॉर्ड कर सकते हैं किसी भी वीडियो को। अगर नहीं रिकॉर्ड करना है तो आप गैलरी से कोई भी वीडियो ले सकते हैं। तो चलिए मैं एक वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। मान लीजिए मैंने ये वीडियो ले लिया। अगर आप इस वीडियो को थोड़ा सा जूम करना चाहते हैं या छोटा करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। Then उसके बाद आपको ऐड कर देना है सिंपली। जैसे आप ऐड करोगे उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट कर देने के बाद दोस्तों यहाँ से आप दूसरा म्यूजिक भी लगा सकते हैं इस वीडियो में अगर आपको लगाना है। यहाँ से आप कंट्रोल पर क्लिक करके आप अपने कैमरा आइडियो को ऊपर कर सकते हैं, डाउन कर सकते हैं और जो सॉन्ग का आइडियो है उसको आप डाउन कर सकते हैं। I mean trending song पर अपने वीडियो का आइडियो आप ऊपर कर सकते हो और उसको डाउन कर सकते हो, लेकिन वो अपलोड होगा आपके ट्रेंडिंग म्यूजिक पर आपने जो सिलेक्ट किया है। एंड यहाँ से आप इफेक्ट भी यूज कर सकते हैं। मैं आपको कहूँगा कि यूज करिए जरूर। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट कर देने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, share your reel to Facebook to grow your audience. अगर आप इंस्टा के साथ साथ फेसबुक पर भी ये रील शेयर करना चाहते हैं तो शेयर रील टू फेसबुक कर दीजिए, वरना not now कर दीजिए। Then उसके बाद आपके सामने इस तरह का दिखता है राइट ए कैप्शन। आप कैप्शन कुछ लिख सकते हैं। यहाँ पर इमोजी भी आप यूज कर सकते हैं जिससे थोड़ा एक्साइटेड दिखे। तो चलिए मैं इमोजी को यूज कर देता हूँ इस तरीके से। थोड़ा सॉफ्ट वाला यहाँ पर आपको इमोजी यूज करना है। इससे ये होगा कि जो सामने वाला देखेगा वो सोचेगा कुछ एक्साइटेड है। उसके बाद आपको हैशटैग क्या यूज करना है ये मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पर आपको रील्स Instagram. यहाँ पर आपको 4 से 5 हैशटैग यूज करना है केवल। जितना छोटा रहेगा, सिमिलर रहेगा, उतना बढ़िया रहेगा और आपकी रील रैंक करेगी। एंड उसके बाद 1-2 हैशटैग आप रील के रिलेटेड लगा सकते हैं। एंड उसके बाद आल्सो शेयर टू फीड को आपको ऑफ नहीं करना है, इनेबल ही रहने देना है, ऑन ही रहे। उसके बाद टैग पीपल पर करके आप टैग कर सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पर एक नया फीचर ऐड हुआ है जिसका नाम है ऐड टॉपिक। यहाँ पर आप कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर नहीं करना है तो मत करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद हमने ऑलरेडी सेटिंग बताया है, आप एडवांस सेटिंग में जाके दोबारा से एक बार हाईएस्ट क्वालिटी वाला इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद आपको डायरेक्टली शेयर नहीं करना है, आपको सेव ड्राफ्ट में कर देना है। सिंपली सेव ड्राफ्ट में क्लिक कर देने के बाद आपको 20 से 30 सेकंड रुकना है। 20 से 30 सेकंड रुकने के बाद आपको ड्राफ्ट में सीधा जाना है दोबारा से। एंड उसके बाद इस रील को शेयर कर देना है। जैसे आप इस रील को शेयर कर दोगे उसके बाद आपको तुरंत दूसरे अकाउंट पे आ जाना है, उस अकाउंट पर एक्टिव नहीं रहना है। Then उसके बाद आपकी रील जो है वो अच्छी खासी रैंक करने वाली है। तो आप इस तरीके से अपलोड कर सकते हो, मैंने आपको बता दिया। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और शेयर करें। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much for watching this video.